नमस्कार, मैं हूं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Bihar की अब तक की बड़ी खबरों को। Bihar में होने वाली है बम्पर भर्तियां। नए साल में Bihar में बड़ी संख्या में नौकरी मिलने वाली है। यह संख्या दो लाख के आसपास देखने को मिलेगी, जिसमें सहायक प्राध्यापक, शिक्षक, Bihar प्रशासनिक सेवा के अधिकारी, जूनियर इंजीनियर, दरोगा, सिपाही समेत दर्जनों पद शामिल है। इसके साथ ही राज्य सरकार ने नियुक्तियों की भी तैयारी में जुट गई है। नई रिक्तियां आने पर हजारों पद का इजाफा होने की संभावना है। Bihar सरकार ने साल दो हज़ार इक्कीस में बड़ी संख्या में स्थायी नियुक्ति होनी है। बहाली की प्रक्रिया जारी है। कुछ ही महीने में इसके पूरे होने की संभावना है। शिक्षा विभाग में छियालीस सौ से ज्यादा सहायक प्राध्यापक और स्वास्थ्य विभाग में तीन हजार दो सौ सत्तर आयुष चिकित्सक के अलावा सोलह सौ से अधिक इंटर स्तरीय पद, एक हजार पचास कन्या अभियंता, दो सौ इकहत्तर न्यायिक सेवा के पदाधिकारी और Bihar लोक सेवा आयोग द्वारा लिए जाने वाले संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर मिलने वाली सैकड़ों नौकरियां शामिल है। इतना ही नहीं, इंजीनियरिंग और पॉलिटेक्निक कॉलेज में लगभग तीन हजार शिक्षकों की बहाली भी की जाएगी। तपस्या से कम नहीं Chhath Mahaparva, भगवान सूर्य की होती है उपासना। चार दिवसीय Chhath Mahaparva का आज तीसरा दिन है। इसी क्रम में आज अस्ताचल गामी सूर्य को महापर्व का पहला अर्घ अर्पित किया जाएगा। शनिवार सुबह उदयमान सूर्य को अर्घ के साथ ही सूर्य उपासना के महापर्व का समापन होगा। Chhath Puja एक ऐसा त्योहार है जो पूरे Bihar, उत्तर प्रदेश और झारखंड जैसे राज्यों में पूरे जोश और उत्साह के साथ मनाया जाता है। छठ के जगह जगह गूंज रहेगी। इसके साथ ही पूरा वातावरण भक्ति में देखने को मिलता है। Chhath Puja के पावन पर्व पर भगवान सूर्यदेव को पहला अर्घ आज शाम पांच बजकर पंद्रह मिनट के लगभग दिया जाएगा। इसके साथ ही अरुणोदय कालीन शनिवार सुबह छह बजकर बत्तीस मिनट पर दिया जाएगा। आज के दिन प्रसाद तैयार करने के बाद शाम को पूरी तैयारी और व्यवस्था पर बांस की टोकरी में अर्घ का सूप खूबसूरती से सजाया जाता है। आज ही के दिन सभी छठ व्रती एक साथ तालाब या नदी के किनारे इकट्ठा होकर सामूहिक रूप से भगवान भास्कर को अर्घ देने का काम करती है। स्वास्थ्य विभाग में नियुक्तियों का पिटारा खुलने की मंत्री मंगल पांडे ने कही बात। मंगल पांडे ने बीते दिन स्वास्थ्य मंत्री का कार्यभार संभाल लिया है। वहीं विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत की मौजूदगी में उन्होंने साढ़े ग्यारह बजे के करीब पद ग्रहण किया। स्वास्थ्य मंत्री के रूप में उनकी यह दूसरी पारी है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि पहले के कार्यकाल में उन्होंने विभाग की व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त करने के कई अहम फैसले लिए थे। यह सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। पिछले कार्यकाल में विभाग में डॉक्टरों, नर्सों से लेकर पैरामेडिकल कर्मियों के रिक्त पदों तो इस बार भरा जाएगा। रिक्त पदों को इस बार भरा जाएगा। इसके बावजूद विभाग में कुछ पद रिक्त हो गए हैं। जल्दी नियुक्ति का पिटारा खुलेगा और दो से तीन महीने के अंदर बाकी बचे रिक्त पद भी भर दिए जाएंगे। इसके साथ ही उन्होंने मेडिकल कॉलेज के निर्माण कार्य में तेजी लाए जाने की बात भी कही है। Chhath Puja को लेकर कल से चलेंगे सात Intercity ट्रेनें। Chhath Puja की भीड़ को देखते हुए एक से दूसरे शहर में जाने के लिए रेलवे की तरफ से सात Intercity स्पेशल ट्रेन चलाने का निर्णय लिया गया है, जो कि इक्कीस नवंबर से एक दिसंबर तक चलाई जाएगी। पूर्व मध्य रेल के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी Rajesh Kumar ने इस बात की जानकारी दी है और बताया है कि ट्रेन संख्या शून्य पाँच दो शून्य एक पाटलिपुत्र रक्सौल इंटरसिटी, शून्य पाँच दो शून्य दो रक्सौल पाटलिपुत्र, शून्य तीन दो चार दो और चार एक राजेंद्र नगर बांका, शून्य तीन दो तीन चार और तीन तीन राजगीर दानापुर, शून्य पाँच दो एक पाँच और एक छः मुजफ्फरपुर नरकटियागंज, शून्य तीन दो दो पाँच, शून्य तीन दो दो शून्य तीन दो शून्य पाँच, शून्य तीन दो शून्य छः पाटलिपुत्र सहरसा पाटलिपुत्र, शून्य पाँच पाँच चार नौ पाँच शून्य जयनगर पटना जयनगर के लिए विशेष इंटरसिटी एक्सप्रेस चलाई जाएगी। Mewalal chodhary के इस्तीफे के बाद अशोक चौधरी को मिली शिक्षा विभाग की जिम्मेदारी। बीते दिन शिक्षा मंत्री के पद पर शपथ लेने वाले Mewalal chodhary ने अपना इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद अब शिक्षा मंत्री का कार्यभार अशोक चौधरी को सौंप दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार Mewalal chodhary के इस्तीफे को स्वीकारते हुए मुख्यमंत्री की अनुशंसा पर भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी को शिक्षा विभाग का प्रभार दे दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, Bihar कृषि विश्वविद्यालय में कुलपति पद पर रहते भ्रष्टाचार के आरोप से घिरे रहने वाले Mewalal chodhary को शपथ ग्रहण के तीसरे दिन और विभागीय कार्यभार संभालने के लगभग दो घंटे बाद ही इस्तीफा देना पड़ा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, Bihar कृषि विश्वविद्यालय सबौर में कुलपति पद पर रहते हुए Mewalal chodhary ने सहायक प्राध्यापकों की नियुक्ति में बड़े पैमाने पर गड़बड़ी की थी और इसी मामले को लेकर विपक्ष लगातार निशाना साध रही थी। पीपा पुल पर आज और कल बंद रहेगा परिचालन। भद्रघाट से हाजीपुर के तेरसिया घाट को जोड़ने वाले पीपा पुल पर छठ को लेकर शुक्रवार और शनिवार तक वाहनों का परिचालन पूरी तरीके से बंद रहेगा। पुल के दोनों तरफ के घाटों पर छठ करने के लिए श्रद्धालुओं की भीड़ जमा होने की संभावना है, जिसकी जानकारी बीते दिन अनुमंडल अधिकारी मुकेश रंजन ने दी है। जानकारी देते हुए उन्होंने बताया है कि शनिवार को दोपहर बाद पीपा पुल पर वाहनों का आवागमन शुरू हो जाएगा। वहीं गांधी सेतु के पश्चिमी लेन पर भी बीते दिन से सभी तरह की गाड़ियां सामान्य गति से चलती रहेंगी। इसके साथ ही गांधी सेतु पर लग रहे जाम से निपटने के लिए जेपी सेतु पुल पर और उत्तर से दक्षिण की ओर गाड़ी, ट्रकों और भारी अनलोडेड वाहनों का परिचालन शुरू किया जाएगा। इस पर लोडेड भारी वाहनों के चलने की अनुमति नहीं होगी। सांसद सीपी ठाकुर आए कोरोना की चपेट में। राजधानी पटना में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। इसी क्रम में बीते दिन सांसद डॉक्टर सीपी ठाकुर भी कोविड 19 की चपेट में आ गए हैं, जिसकी जानकारी उन्होंने खुद ही ट्वीट करके दी है, जिसके बाद उनका इलाज पटना के एम्स में जारी है। एम्स में कोविड नाइन्टीन नोडल पदाधिकारी डॉक्टर संजीव कुमार ने बताया कि जदयू सांसद राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह की हालत में निरंतर सुधार आ रहा है। हालांकि उनका इलाज लगातार करवाया जा रहा है। सिर्फ सीपी ठाकुर ही नहीं बल्कि इससे पहले भी कई लोग कोविड 19 की चपेट में आ गए हैं। बाईस नवंबर को शपथ लेंगे विधान परिषद के नवनिर्वाचित सदस्य। Bihar विधान परिषद के नवनिर्वाचित सदस्यों को 22 नवंबर को शपथ दिलवाई जाएगी। शिक्षक और स्नातक कोटे से आठ सदस्य हाल ही में चुनकर आए हैं। परिषद के कार्यकारी सभापति अवधेश नारायण सिंह सबको शपथ दिलवाएंगे। सभापति ने इस बात की जानकारी दी है और बताया है कि 22 नवंबर को दोपहर साढ़े बारह बजे से विधान परिषद सभागार में समारोह का आयोजन किया जाएगा। इस दौरान मुख्यमंत्री Nitish Kumar समेत अन्य मंत्री एवं विधायक भी मौजूद रहने वाले हैं। तेईस नवंबर से विधानसभा का सत्र शुरू हो रहा है। राज्यपाल फागू चौहान छब्बीस नवंबर को संयुक्त सत्र को संबोधित करेंगे। इसके पहले नए सदस्य को शपथ दिलवाई जाएगी।
स्वच्छता के मामले में पूर्वी चंपारण देश में दूसरे स्थान पर। स्वच्छ भारत मिशन के तहत पूर्वी चंपारण को जिला श्रेणी में उत्कृष्ट योगदान के लिए जल शक्ति मंत्रालय की तरफ से देश में द्वितीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पहला स्थान पंजाब के मोगा जिले में हासिल किया है। इस तरह पूर्वी चंपारण सूबे का पहला जिला बन गया है जिसे यह सम्मान मिला है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय द्वारा स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत गंदगी मुक्त भारत अभियान का संचालन इस साल 8 से 15 अगस्त तक किया गया था। इसी अवधि में जिले के अधिसंख्य गांवों में प्रचार प्रसार के लिए स्वच्छता संदेश की दीवारों पर चित्रित भी किए गए थे, जहां सामुदायिक शौचालय की शुरुआत ही वहां निर्माण कराने के बाद स्थानीय लोगों की समिति बनाकर सौंपा गया। इतना ही नहीं, गाँव के लोगों को भी स्वच्छता का संदेश दिया गया। उप मुख्यमंत्री के पद पर नवनियुक्त रेणु देवी ने Bihar में युवाओं को रुचि के अनुरूप काम देने की बात कही है। इतना ही नहीं, उन्होंने उद्योग धंधा लगाने के लिए युवाओं से आगे आने की अपील की है। साथ ही सरकार की तरफ से यह सुविधाएं मुहैया करवाने की बात भी कही है। उन्होंने उद्यमियों को भी Bihar में आने का न्योता दिया है और कहा है कि उद्यमियों को सरकार संविधान सुरक्षा देगी। अपने विधानसभा क्षेत्र बेतिया में बीते दिन रेणु देवी ने यह बयान जारी किया है। इतना ही नहीं, उन्होंने आगे यह भी कहा है कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज और अस्पताल बेतिया में काम चल रहा है। यहाँ से मरीजों को रेफर करने की प्रवृत्ति पर रोक लगाने की कोशिश जारी रहेगी। इसके लिए मेडिकल कॉलेज और को संसाधनों से लैस किया जा रहा है। गौर करने की बात यह है कि Bihar विधानसभा चुनाव में इस बार बेरोजगारी यह मुद्दा रह, अहम रहा था, जिसके बाद से ही सरकार आने के तुरंत बाद लगातार रोजगार मुहैया करवाए जाने की पहल तेज हो गई है। रामविलास पासवान के दुनिया को अलविदा कहने के बाद खाली हुई सीट के लिए उपचुनाव होंगे चौदह को। चुनाव आयोग ने Bihar से राज्यसभा की एक सीट पर उपचुनाव का कार्यक्रम घोषित कर दिया है, जिसके तहत एक सीट के उपचुनाव चौदह दिसंबर को करवाए जाएंगे। यह सीट केंद्रीय मंत्री और लोजपा प्रमुख रामविलास पासवान के गुजर जाने के बाद खाली है। आठ अक्टूबर से यह सीट खाली पड़ी है। सीट का कार्यकाल दो अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक है। रामविलास पासवान दो हज़ार उन्नीस में इस सीट पर निर्विरोध निर्वाचित हुए थे। चुनाव आयोग द्वारा जारी बयान के अनुसार चुनाव के लिए छब्बीस नवंबर को अधिसूचना जारी होगी। तीन दिसंबर तक नामांकन पत्र दाखिल होगा और वहीं सात दिसंबर तक नाम वापस लिए जा सकते हैं, जिसके बाद जरूरी हुआ तो 14 दिसंबर को मतदान करवाया जाएगा, जो कि सुबह 9 से शाम 4 बजे तक होगी। उसी दिन 5 बजे से वोटों की गिनती होगी और परिणाम घोषित किए जाएंगे। सुशील मोदी ने की तेजस्वी से इस्तीफे की मांग। Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री रह चुके सुशील कुमार मोदी ने Tejashwi yadav से उनके इस्तीफे की मांग की है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि भ्रष्टाचार से जुड़े मामलों के कारण Tejashwi yadav को भी इस्तीफा देना चाहिए। शिक्षा मंत्री Mewalal chodhary के इस्तीफे के बाद ट्वीट करके उन्होंने उक्त बातें कही हैं। सुशील मोदी ने आगे कहा कि Tejashwi yadav भी भ्रष्टाचार के मामले से जुड़े हुए हैं, उन्हें भी इस्तीफा देना चाहिए। तेजस्वी आईआरसीटी घोटाले में न केवल चार्जशीटेड है बल्कि जमानत पर भी है। कोविड के कारण अभी इसका ट्रायल रुका हुआ है, किसी भी दिन इसका ट्रायल शुरू हो सकता है। वहीं Mewalal chodhary के इस्तीफे के बाद बयानबाजी अभी शुरू हो गई है। इसी क्रम में जदयू के राष्ट्रीय प्रधान महासचिव केसी त्यागी ने कहा कि यह राजनीति का अनुपम उदाहरण है, Nitish Kumar के नेतृत्व में कानून का राज चलता है। राहुल पर सवाल उठाने वाले नेता पर कांग्रेस ने शुरू किया एक्शन। कांग्रेस पार्टी की मुश्किलें थमने का नाम नहीं ले रही है। Bihar विधानसभा चुनाव में मिली हार के बाद पार्टी के असंतुष्ट नेता जहां हार को आधार बनाकर पार्टी नेतृत्व पर निशाना साध रहे हैं, वहीं पार्टी ने सख्त रुख अपनाना शुरू कर दिया है। पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी पर सवाल उठाने वाले पूर्व सांसद फुरकान अंसारी को कारण बताओ नोटिस जारी करके जवाब मांगा गया है। झारखंड प्रभारी आरपीएन सिंह ने कहा है कि फुरकान अंसारी को सात दिन के अंदर स्पष्टीकरण देना है। पार्टी नेता फुरकान अंसारी को भेजे नोटिस को एक नजीर के तौर पर देखा जा रहा है। एक वरिष्ठ नेता ने कहा है कि इसके बाद उसे नेताओं को भी नोटिस देने का रास्ता खुल जाएगा। कांग्रेस के अंदर एक बड़ा तबका शुरुआत से ही पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी को पत्र लिखने वाले तेईस असंतुष्ट नेताओं के खिलाफ सख्ती दिखाने की मांग करता रहा है। इतना ही नहीं, सीडब्ल्यूसी के बैठक में भी यह मांग उठी थी, पर उस वक्त पार्टी अध्यक्ष ने पुरानी बातों को भुलाकर आगे बढ़ने की नसीहत दी थी। पंकज त्रिपाठी ने अभिनय के सफर का छठ से गहरा रिश्ता होने की कही बात। Bihar से निकले अभिनेता पंकज त्रिपाठी ने अपने अभिनय के सफर का छठ से गहरा रिश्ता होने की बात कही है, जिसके तहत उन्होंने अपने बचपन का एक किस्सा शेयर किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि साल में पहली बार छठ के दिन ही मेरे स्वेटर्स नए निकाले जाते थे। मेरे अभिनय सफर का छठ से गहरा रिश्ता रहा है। चंदा जमा करके पूजा के आखिरी दिन नाटक होता था। तीन साल तक मैंने वहां पर नाटक किया था। पंद्रह से बीस दिन पहले ही रिहर्सल शुरू हो जाता था, तो हम सब रात में किया करते थे। साउंड सिस्टम फिक्स किया जाता था। हम लाइट के लिए दो पेट्रोमैक्स जला दिया करते थे, जिसके प्रकाश में नाटक होता था। लाउड स्पीकर और माइक बैटरी से चलती थी। बैटरी के साउंड पर कोई शोरगुल नहीं होता था। वहीं से मेरे अभिनय के सफर की शुरुआत हुई थी। गेंदबाजी छोड़ बल्लेबाजी करते नजर आई यजुवेंद्र चहल। भारतीय टीम इस समय ऑस्ट्रेलियाई दौरे पर है और सत्ताईस नवंबर से दोनों टीमों के बीच वनडे सीरीज की शुरुआत होने वाली है। टीम इंडिया इस समय सिडनी में मौजूद है और जमकर प्रैक्टिस भी कर रही है। इसी बीच यजुवेंद्र चहल की बैटिंग करते हुए वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से ट्रेंड कर रही है। यह वीडियो चहल ने खुद शेयर किया और कैप्शन में लिखा है, इस बार रन को ऐड कर लूंगा। चहल के इस पोस्ट पर उसके साथ आईपीएल 2020 में ड्रेसिंग रूम शेयर करने वाले डेल स्टेन ने खूब मजे लिए हैं, जिसके तहत उन्होंने कहा कि सामना कर रहा हूं तेज ऑफ स्पिन का। सिर्फ स्टेन ही नहीं, अफगानिस्तान के मशहूर गेंदबाज राशिद खान ने भी चहल की टांग खिंचाई की है, जिसके तहत उन्होंने लिखा कि बेहतरीन यूजी, लेकिन हम दोनों गेंदबाज ही अच्छे हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar सरकार दो लाख नौकरी देने में कामयाब हो पाएगी या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।